हेलो हेलो फ्रेंड्स, मैं आशुतोष गौड़ एक बार फिर आपके सामने, आपके सम्मुख अपनी श्रृंखला को लेकर के। पिछली बार मैंने अपना वादा निभाया, आप सभी जानते हैं। आशा करता हूँ अच्छा ही लगा होगा। और आज मैं फिर आपके सामने दो सिंगर्स गाऊंगा। और सबसे पहले हम अज़ीज़ साहब को लेते हैं। और इस गाने में एक यूनिक चीज़ ये है कि इस गाने की सिचुएशन ऐसी है कि इस गाने में आ, हमारे राजेश खन्ना जी हैं, काका जी हमारे गोल्डन स्टार जो रहे हैं अपने टाइम में, और स्मिता पाटिल हैं इस गाने में। और स्मिता पाटिल जी जब बिल्कुल टूट जाती हैं तो राजेश खन्ना जी उनको एक सॉन्ग के माध्यम से उनको मोटिवेट कर रहे हैं। और सॉन्ग बहुत सुंदर है, आपको पसंद आएगा। मैं <clears throat> उसको आपके सामने बयां कर रहा हूँ, सुनिएगा। एक अंधेरा लाख सितारे, एक निराशा कितने सहारे, कितनी बड़ी सौगात है जीवन, नादां है वो जीवन से हारे, एक अंधेरा लाख सितारे। दुनिया की ये बगिया ऐसी, जितने कांटे फूल भी उतने, दामन में सब आ जाएंगे, दामन में सब आ जाएंगे, इनकी तरफ तू हाथ पसारे, एक अंधेरा लाख सितारे।
रे। तो अज़ीज़ साहब की आवाज़ में इस गाने के माध्यम से हमारे काका जी स्मिता पाटिल जी को मोटिवेट कर रहे थे और जीवन के बारे में समझा रहे थे कि इतनी जल्दी हार नहीं माननी चाहिए, हमें जीवन से लड़ते रहना चाहिए। तो ये थे अज़ीज़ साहब। और अब मैं आपके सामने एक दूसरे सिंगर और पेश कर रहा हूँ। वो भी कोई कम नहीं है, वो भी बड़े सदाबहार गायक रहे हैं अपने समय में। वो और कोई नहीं, मैं yashodas ji की बात कर रहा हूँ। उनकी भी मैं आपको <clears throat> दो लाइन सुनाने की कोशिश करता हूँ, उनकी तरह गाने की कोशिश करता हूँ। आशा करता हूँ वो भी आपको बहुत पसंद आएगा। <clears throat> उनका ये जो गाना है बहुत पुरानी मूवी है और गाना वो आज तक गुनगुनाया जाता है। बहुत सुंदर गाना है।
माना हो तुम बेहद हसीं, इतने बुरे हम भी नहीं। देखो मगर तुम प्यार से डरते हो क्यों इकरार से, माना हो तुम।
तो ये थे yashodas ji। और आपसे फिर से वही एक छोटी सी गुजारिश, मेरे को यूँ ही सपोर्ट करते रहें, मुझे सहारा देते रहें ताकि मैं और आगे बढ़ सकूँ। और आगे दो नए सिंगर मैं ऐड करूँगा, ये मेरा आपसे कमिटमेंट है। तब तक के लिए नमस्कार, गुड नाइट, दोबारा मुलाकात होती है। पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.